Hello Students, मैं हूं Pooja and welcome back to my channel Accounting MasterClass, जहां पर आपको क्लास 11th, 12th, BBA, B.Com और M.Com की कंप्लीट लेक्चर वीडियो सीरीज मिलती है, जिसे मैंने बहुत ही इजी वे में पढ़ाया है। तो अगर आप कॉमर्स के स्टूडेंट हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत ही यूजफुल है। आपको किसी ट्यूशन क्लास की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस आप इन वीडियोस को थोड़ा ध्यान से देखिएगा और अगर कोई डाउट आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, राइट। और एक बात, इन वीडियोस को सीक्वेंस में देखना बहुत ज़रूरी है, स्पेशली किसी पर्टिकुलर टॉपिक को। जैसे मैंने जो लास्ट मेरे 4 लेक्चर्स हैं उनमें मैंने डिस्कस किया है फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस, ठीक है। इसीलिए मैं हर टॉपिक को पार्ट्स में डिवाइड करती हूँ और पार्ट नंबर में मेंशन करती हूँ। जैसे जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस है उसको मैंने 4 पार्ट में डिवाइड किया है और मैंने हर लेक्चर में मेंशन किया हुआ है कौन सा पार्ट 1 है, कौन सा पार्ट 2 है। तो इन्हें सीक्वेंस में देखेंगे तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, कॉन्सेप्ट और अच्छे से समझ में आएंगे, राइट। तो इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और जैसा कि मैं कह रही थी कि आपको कोई भी ट्यूशन क्लासेस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्यों? क्योंकि मैंने हर टॉपिक पे बहुत ही डिटेल डिस्कशन किया है, इसीलिए इवन मेरे कुछ वीडियोस थोड़े से लेंदी हो गए हैं और मैंने हर लेक्चर में न्यूमेरिकल भी डिस्कस किया है, मैं नोट्स भी प्रोवाइड करती हूँ, राइट। तो इसका ज़रूर फ़ायदा उठाइए। तो चलिए हम आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। This is the first lecture on the topic accounting ratios. ये जो अकाउंटिंग रेशियो हमारा टॉपिक है, इस पे आज मेरा ये पहला लेक्चर है। हम आज एक न्यू यूनिट स्टार्ट करने जा रहे हैं। हमने लास्ट लेक्चर्स में पढ़ा था फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस, याद है ना? फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस पढ़ा था। हमने देखा था कि बहुत सारे टूल्स एंड टेक्निक्स अवेलेबल हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस के। तो हमने देखा था 6 टूल्स, इस लेवल पे 6 टूल्स अवेलेबल हैं, ठीक है। कौन कौन से? सबसे पहला था कंपैरेटिव फाइनेंशियल स्टेटमेंट, दूसरा क्या था बताइए? दूसरा क्या था? Common size financial statement. तीसरा क्या था? तीसरा था Ratio Analysis. Ratio Analysis कहिए चाहे Accounting Ratios कहिए, ठीक है। ये तीसरा टूल था। यही आज के लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं, राइट। इसके बाद कुछ और टूल्स भी थे, बताइए, याद करके मुझे बताइए और कौन कौन से टूल थे। फाइनेंशियल कैश फ्लो स्टेटमेंट, ये था ना। चौथा टूल क्या था? Cash flow statement. एक और टूल क्या था? फंड फ्लो स्टेटमेंट। एक और टूल था ट्रेंड एनालिसिस, ठीक है। तो ये डिफरेंट टूल्स थे फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस के। तो आज हम ये जो तीसरा टूल है ना, Ratio Analysis, वो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। होपफुली मैं इसको 5 से 6 लेक्चर्स में ये जो टॉपिक है Ratio Analysis का, जिसमें हम लोग डिफरेंट रेशियोज पढ़ेंगे, वो हम कवर कर लेंगे।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कौन-कौन से सब टॉपिक आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले तो हम देखेंगे रेशियो क्या होता है, Accounting Ratio क्या है और ये Ratio Analysis क्या होता है। उसके बाद उसका सिग्निफिकेंस देखेंगे, एडवांटेजेस देखेंगे, फिर उसके बाद उसमें कुछ कमियां भी हैं, उसकी लिमिटेशंस को हम डिस्कस करेंगे और उसके बाद हम देखेंगे कि रेशियोज कितने टाइप के होते हैं, राइट। और एक बात मैं हर लेक्चर में कहती हूँ, आज फिर कह रही हूँ कि मेरे चैनल पे अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर Subscribe करिएगा और ये जो बेल है उसको भी प्रेस करिएगा so that you get the notification when I upload my next video, right. तो चलिए फिर without wasting any time let's start today's lecture. Ratio analysis, ये जो टॉपिक है ये स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ कि ये जो टॉपिक है ना Ratio Analysis, यहाँ पर आपको बहुत सारे फॉर्मूले मिलने वाले हैं, अराउंड 20 टू 25 फॉर्मूले मिलने वाले हैं। एक्चुअली यहाँ पर आपको इस टॉपिक में आपको बहुत सारे रेशियोज कैलकुलेट करने होंगे और उनका इंटरप्रिटेशन करना होगा। तो एक बात बहुत ध्यान में रखिएगा कि ये जो फॉर्मूले हैं ना, इन्हें रटने की कोशिश बिल्कुल भी मत करिएगा। क्यों? क्योंकि रटेंगे तो भूल जाएंगे, ठीक है, क्योंकि वैसे भी 20 से 25 फॉर्मूले रटना थोड़ा मुश्किल भी है, ठीक है, और रटेंगे तो भूल भी जाएंगे। बट अगर आप इनका लॉजिक समझने की कोशिश करेंगे कि ये फॉर्मूले कहाँ से आए, कैसे डिराइव हुए, ठीक है, तो आप ये फॉर्मूले खुद से लिख पाएंगे अगर आप इनका लॉजिक समझेंगे तो, ठीक है। तो इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा। और दूसरी एक इम्पॉर्टेंट बात कि ये जो रेशियोज हैं जो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं, इनका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इनके नाम से ही आप इनका फॉर्मूला डिराइव कर सकते हैं, तो इनके नाम पे थोड़ा सा फोकस करिएगा, ठीक है। तो ये दो बातें थोड़ा सा इस यूनिट में आपको ध्यान में रखना है, एक तो रटना नहीं है और दूसरा आप नाम, जो रेशियोज का जो नाम है वहीं से फॉर्मूला निकाल लेंगे, ठीक है। और इनका जो लॉजिक है ना, फॉर्मूलेज का जो लॉजिक है, फॉर्मूला क्या पूछना चाह रहा है, उस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा बस। बाकी ये यूनिट बहुत आसान है, आप आसानी से कर लेंगे, कोई डिफिकल्ट नहीं है, राइट। तो चलिए फिर शुरू करते हैं Ratio Analysis. तो Ratio Analysis क्या है, अभी मैंने डिस्कस किया, ये एक टेक्निक है। किस चीज़ की टेक्निक है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस की। ऑर्गेनाइजेशन को अपना जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो एनालाइज करना होता है। इसके लिए बहुत सारे टूल टेक्निक है, जिसमें Ratio Analysis भी एक टूल है, एक टेक्निक है जिससे ऑर्गेनाइजेशन अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को और अच्छे से एनालाइज कर पाती है, ठीक है। ये Ratio Analysis एक टूल है जिससे ऑर्गेनाइजेशन अपने जो भी फाइनेंशियल फिगर्स हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जो डिफरेंट फाइनेंशियल फिगर्स हैं, उनके बीच में क्वांटिटेटिव रिलेशनशिप फाइंड आउट कर पाती है, ठीक है। तो this is ratio analysis.
वैसे रेशियो क्या होता है ये तो आपने क्लास एट्थ क्लास नाइन्थ में पढ़ लिया होगा। रेशियो क्या है? तो ratio is an arithmetical expression of relationship between two interdependent item. दो रिलेटेड इंटरडिपेंडेंट आइटम के बीच में रिलेशनशिप फाइंड आउट करने के लिए जिस अर्थमेटिकल एक्सप्रेशन को हम यूज करेंगे उसे हम रेशियो कहते हैं। ओके, और Accounting Ratio क्या हो जाएगा? जब हम Accounting की इंफॉर्मेशन यूज करें, Accounting के वेरिएबल यूज करें, Accounting का डेटा यूज करें रेशियोज निकालने के लिए, तो उसे हम Accounting Ratio कहेंगे। ठीक है, बहुत आसान है। चलिए आगे हम देखते हैं क्या क्या फायदे हैं, क्या सिग्निफिकेंस है Ratio Analysis के। तो सबसे पहला सिग्निफिकेंस अभी डिस्कस हुआ था कि Ratio Analysis की मदद से organisation can do the analysis of financial statement. Organisation क्या कर सकती है, अपने जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उनको एनालाइज कर सकती है। ऑर्गेनाइजेशन समझ सकती है कि ऑर्गेनाइजेशन की फाइनेंशियल पोजीशन क्या है। ठीक है, अपने बैलेंस शीट, अपने स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल को ऑर्गेनाइजेशन एनालाइज कर सकती है, उससे कुछ इंटरप्रिटेशन ड्रॉ कर सकती है Ratio Analysis की मदद से। दूसरा सिग्निफिकेंस क्या है Ratio Analysis का, कि ratio analysis it is useful in simplifying accounting data. ये जो Ratio Analysis है ये Accounting के जो कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लिकेटेड डेटाज होते हैं ना, जो डिटेल्ड कॉम्प्लिकेटेड डेटा होते हैं, उनको समराइज करने में, उनको सिंप्लीफाई करने में, ठीक है, उनको इजी अंडरस्टैंडेबल बनाने में मदद करता है Ratio Analysis. ठीक है, तीसरा जो इसकी यूजफुलनेस है वो क्या है कि it is useful in assessing the operational efficiency of the business. Organisation की ऑपरेशनल एफिशिएंसी, यानी ऑर्गेनाइजेशन अपने जो भी काम है, जो भी ऑपरेशंस हैं, उनको कितनी इफिशिएंटली परफॉर्म कर रहा है, इसको एक्सेस करने में भी Ratio Analysis मदद करता है। इससे पता चलता है कि ऑर्गेनाइजेशन कैसा परफॉर्म कर रहा है, ऑर्गेनाइजेशन की फाइनेंशियल हेल्थ कैसी है। ठीक है, यहाँ पे आप Ratio Analysis में बहुत सारे रेशियोज पढ़ेंगे, जैसे liquidity ratio, solvency ratio, profitability ratio, activity ratio. ठीक है, तो इन रेशियो से ऑर्गेनाइजेशन की ऑपरेशनल एफिशिएंसी पता चलेगी। ठीक है, चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट यूजफुलनेस पे। Ratio analysis is useful for forecasting. ये जो Ratio Analysis है ऑर्गेनाइजेशन को बिजनेस प्लानिंग में, फोरकास्टिंग में हेल्प करता है, क्योंकि हम ट्रेंड रेशियो भी पढ़ेंगे। ट्रेंड रेशियो जो होता है उसमें क्या होता है, हम रेशियोज निकालते हैं डिफरेंट ईयर्स के, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के डिफरेंट ईयर्स के रेशियो निकालते हैं और उनको कंपेयर करते हैं, उनसे हम ट्रेंड फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। तो इससे क्या होता है, फोरकास्टिंग में मदद मिलती है, आगे चल के ऑर्गेनाइजेशन कैसा परफॉर्म कर सकता है उसके बारे में जज करने में हेल्प मिलती है। तो this is the fourth benefit of ratio analysis. पांचवा एडवांटेज क्या है, it is useful in locating the weak point. Organisation के कौन-कौन से वीक एरियाज हैं, कौन से एरियाज हैं जहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रही है, वो भी Ratio Analysis से पता चलता है। सपोज करिए ऑर्गेनाइजेशन ओवरऑल तो अच्छा परफॉर्म कर रही है बट कुछ वीक एरियाज हैं, वो अगर हमें लोकेट करना है तो हम Ratio Analysis की मदद से लोकेट कर सकते हैं, राइट, और उसके अकॉर्डिंग रिमीडियल एक्शन ऑर्गेनाइजेशन ले सकती है। तो this is the fifth advantage. Sixth advantage क्या है कि ratio analysis is useful in interfirm and intra firm analysis. Interfirm analysis यानी एक ऑर्गेनाइजेशन, कोई ऑर्गेनाइजेशन बी है और कोई ऑर्गेनाइजेशन सी है, तो दो सिमिलर टाइप की ऑर्गेनाइजेशन को अगर कंपेयर करना है तो Ratio Analysis से कर सकते हैं। और दूसरा इंट्रा फर्म एनालिसिस, इंट्रा मतलब क्या होता है, विद इन द ऑर्गेनाइजेशन, यानी एक ही ऑर्गेनाइजेशन के जो डिफरेंट ईयर्स के फिगर हैं उनको साइड बाय साइड रख के जो कंपेयर करना होता है। जैसे अगर Ratio Analysis की मदद से आपको कोई कंपनी ए है उसका आपको इंट्रा फर्म एनालिसिस करना है, ठीक है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप पिछले तीन साल के फिगर अगर लेने हैं तो 2018 का रेशियो, 2019 का रेशियो, 2020 का रेशियो आप क्या करेंगे, साइड बाय साइड रखेंगे और इन रेशियोज को आप कंपेयर करेंगे, ठीक है। तो this is intra firm analysis. वैसे इंटर और इंट्रा फर्म एनालिसिस मैंने डिटेल में डिस्कस किया हुआ है एक लेक्चर में, आप वहां पे जरूर विजिट करिएगा, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो जो Ratio Analysis है ये inter firm analysis and intra firm analysis दोनों में हेल्पफुल है। तो these are the six advantages of ratio analysis, ये छह एडवांटेज थे Ratio Analysis के। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या-क्या कमियां हैं, क्या लिमिटेशन है Ratio Analysis के। तो सबसे पहली जो लिमिटेशन है Ratio Analysis की, दैट इज फॉल्स रिजल्ट. जो Ratio Analysis है, जो रेशियोज हैं वो आप कहाँ से कैलकुलेट करते हैं, वो कैलकुलेट करते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट से, ठीक है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट से ही तो रेशियो कैलकुलेट किए जाते हैं। तो the reliability of ratio depend upon the correctness of financial statement, यानी कोई भी रेशियो कितना रिलायबल है, वो रेशियो आपने जो कैलकुलेट किया है वो कितना सही है, वो इस बात पर डिपेंड करता है कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट आपने लिया है वो कितना सही है। अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही तो रेशियो ऑटोमेटिकली सही होगा, ठीक है, बट अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट आपने गलत लिया हुआ है, वो इनकरेक्ट है, तो जो रेशियो कैलकुलेट करेंगे वो ऑटोमेटिकली गलत हो जाएगा, ठीक है। तो this is the first limitation. Second limitation ratio analysis की क्या है कि क्वालिटेटिव फैक्टर्स आर इग्नोर्ड. जो Ratio Analysis है वहां पे केवल क्वांटिटेटिव फैक्टर्स को कंसीडर किया जाता है, जो भी क्वालिटेटिव फैक्टर्स हैं उन्हें नहीं कंसीडर किया जाता है, ठीक है। तो this is the second limitation.
तीसरी लिमिटेशन क्या है? There is a lack of standard ratio. इसका क्या मतलब है कि there is no single standard ratio, यानी Ratio Analysis में ऐसा कोई भी स्टैंडर्ड रेशियो नहीं है जिसकी मदद से बाकी रेशियो कंपेयर किए जाते हों या बाकी रेशियोज को मेजर किया जाता हो। तो ऐसा कोई भी स्टैंडर्ड Ratio Ratio Analysis में नहीं है। डिफरेंट फर्म के लिए डिफरेंट स्टैंडर्ड हो सकता है, right. This is the third limitation. Fourth limitation क्या है कि मे not be comparable. ये जो Ratio Analysis से जो हम रेशियोज निकालते हैं, कभी कभार क्या होता है, ये जो रेशियोज हैं इन्हें आप नहीं कंपेयर कर सकते। क्यों नहीं कंपेयर कर सकते? क्योंकि देखिए बहुत सारे एरियाज हैं Accounting में जहाँ पे organisation different accounting practices use करती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए डेप्रिशिएशन। डेप्रिशिएशन में क्या होता है, हम पढ़ चुके हैं, बहुत सारे मेथड हैं डेप्रिशिएशन कैलकुलेट करने के, diminishing balance method, straight line method, ठीक है। तो सपोज करिए एक ऑर्गेनाइजेशन है वो डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड यूज कर रही है, दूसरी ऑर्गेनाइजेशन है जो स्ट्रेट लाइन मेथड यूज कर रही है। तो ये जो दोनों ऑर्गेनाइजेशन जो डिफरेंट मेथड यूज करके अपना जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रही हैं, तो क्या इनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट का जो रेशियो निकाल के जो कंपेयर करने की बात है, क्या वो जस्टिफाइड होगी? नहीं, वो जस्टिफाइड नहीं होगी, क्योंकि ये जो ऑर्गेनाइजेशन है डिफरेंट मेथड यूज कर रही है, तो इनके रेशियोज को कंपेयर करना जस्टिफाइड नहीं होगा। तो this is the fourth limitation. Fifth limitation क्या है Ratio Analysis की, कि the effect of price level change is ignored. यानी जो Ratio Analysis है, हम जानते हैं value of money changes with time, जो पैसे की कीमत है वो चेंज होती है, प्राइस लेवल चेंज होता है, बट जो Ratio Analysis है वहां पे इस कॉन्सेप्ट को, इस चीज को कंसीडर नहीं किया जाता है, इसे इग्नोर किया जाता है, ठीक है। तो this is the fifth limitation. Sixth limitation क्या है? Personal bias. Personal bias का क्या मतलब है कि सेम रेशियो, ठीक है, सेम रेशियो का डिफरेंट पर्सन डिफरेंट इंटरप्रिटेशन निकाल सकते हैं, ठीक है। अलग अलग अकाउंटेंट के हिसाब से जो रेशियो है उसका जो इंटरप्रिटेशन है, ठीक है, उसका जो मतलब है अलग अलग अकाउंटेंट के अकॉर्डिंग अलग अलग हो सकता है, ठीक है। जो अकाउंटेंट है वो बायस्ड हो सकते हैं। So these are the six limitation of ratio analysis. तो ये Ratio Analysis की छह लिमिटेशंस थी, राइट। I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं types of ratio. Types of ratios, तो हमें यहाँ पे चार टाइप के रेशियोज पढ़ने हैं। Liquidity Ratio, दूसरा Solvency Ratios, तीसरा Activity Ratios जिसको Turnover Ratios भी कहते हैं, और चौथा Profitability Ratio. तो यहाँ पर हमें चार टाइप के रेशियोज पढ़ने हैं डिटेल में, राइट। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है Liquidity Ratio. लिक्विडिटी मतलब तो जानते हैं, लिक्विडिटी मतलब how fast an asset is converted into cash, यानी कितनी तेजी से कोई एसेट कैश में कन्वर्ट होता है उसको हम कहते हैं वो ज़्यादा लिक्विड है। ठीक है, तो Liquidity Ratio बेसिकली हेल्प करता है ये जज करने में, ये समझने में, या Liquidity Ratio ये शो करता है कि ऑर्गेनाइजेशन अपनी जो शॉर्ट टर्म फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन है वो कितनी आसानी से मीट कर पाती हैं कि नहीं कर पाती हैं, ये Liquidity Ratio बताता है। ठीक है, Liquidity Ratio में हमें दो रेशियोज पढ़ने हैं, current ratio and quick ratio, right. आ जाइए solvency ratio. Solvency ratio help करता है ये जज करने में कि ऑर्गेनाइजेशन अपनी लॉन्ग टर्म जो ऑब्लिगेशंस हैं, ठीक है, वो मीट कर पाता है कि नहीं। सॉल्वेंसी मतलब क्या होता है? सॉल्वेंसी मतलब होता है ability of the enterprise to meet to meet its long term liability, यानी ऑर्गेनाइजेशन अपनी लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी यानी लॉन्ग टर्म लोन या डिबेंचर्स है उनको पे ऑफ कर पाता है कि नहीं, मीट कर पाता है कि नहीं, ये सॉल्वेंसी, इसे सॉल्वेंसी कहते हैं। ठीक है, तो Solvency Ratio ये जज करने में, ये एसेस करने में हेल्प करता है। Solvency Ratio में हमें चार रेशियोज पढ़ने हैं, ये हैं, ठीक है, proprietary ratio, interest coverage ratio, total asset to डेप्ट ratio and डेप्ट to equity ratio, right. अगला तीसरा क्या है? Activity ratio. Activity ratio क्या शो करता है? ये शो करता है कि ऑर्गेनाइजेशन कितनी एक्टिवली अपने ऑपरेशंस को परफॉर्म कर रहा है, कितनी इफिशिएंटली अपने रिसोर्सेज को यूटिलाइज कर रहा है, ये हमें Activity Ratio से पता चलता है। इसमें चार रेशियो आपको पढ़ने हैं, inventory turnover, debtor turnover, creditor turnover and working capital turnover ratio. तो ये चार रेशियो आप इसमें पढ़ेंगे। लास्ट है Profitability Ratio. नाम से ही समझ में आ रहा है, ये जो रेशियो है ये हेल्प करते हैं ये जज करने में कि ऑर्गेनाइजेशन की प्रॉफिटेबिलिटी कैसी है, कितनी है। ठीक है, इसमें आपको पांच रेशियोज पढ़ने हैं, gross profit ratio, operating profit, operating profit ratio and net profit ratio, return on investment. तो ये पांच रेशियोज आपको Profitability Ratio में पढ़ने हैं, राइट। तो चलिए आज मैं यहीं पे वाइंड अप करती हूँ। So this was all about this lecture. अब आने वाले लेक्चर्स में हमने ये जो जितने भी स्क्रीन पे आप ये रेशियोज देख रहे हैं, आने वाले लेक्चर्स में हम इन रेशियोज को डिटेल में डिस्कस करेंगे, राइट। तो अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो ज़रूर इसको लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। Okay, so this was all about this lecture. Thank you and have a good day. See you in next lecture. God bless you.